एक बार फिर स्वागत है आपका Study Heights पर। मैं हूं KS Tomar. दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे इग्नू के CONVOCATION के बारे में, क्योंकि इग्नू ने अभी हाल ही में एक नई अपडेट करी है। आप अलर्ट सेक्शन में उस अपडेट को देख पाएंगे कि इग्नू ने जो CONVOCATION है 35th CONVOCATION, उसके लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन ओपन कर दिए हैं। तो जैसे ही आप देख सकते हैं यहाँ पर इग्नू की वेबसाइट पे अलर्ट सेक्शन में ये चीज़ मेंशन है। तो जैसे ही आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपको बाकी डिटेल्स मिल जाएंगी कि CONVOCATION क्या होता है और उसमें कैसे रजिस्ट्रेशन करना होता है। तो क्लिक करने के बाद आपके सामने होंगे जनरल इंस्ट्रक्शंस। इन इंस्ट्रक्शंस को आप केयरफुली पढ़ें, तभी आप आगे इसके अंदर अप्लाई करें। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं इंस्ट्रक्शन में क्या-क्या चीज़ें कंपलसरी हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर बताया है कि 35th CONVOCATION, आपको सबसे पहले बताया गया है कि CONVOCATION मार्च या अप्रैल में कंडक्ट किया जाएगा। मार्च या अप्रैल 2022 में हो सकता है कि ये कंडक्ट किया जाए। फिर भी इन्होंने बताया कि आप रेगुलरली इग्नू की वेबसाइट पे अपडेट चेक करते रहें कि इसके रिगार्डिंग कोई अपडेट आई है या नहीं। हो सकता है कि इस डेट को चेंज भी कर दिया जाए। और उसके बाद बताया गया कि CONVOCATION में कौन अप्लाई कर सकता है। सो CONVOCATION में वही स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने दिसंबर 2020 और जून 2021 में अपनी डिग्री, डिप्लोमा, सर्टिफिकेट यानी कोई भी कोर्स इग्नू से कंप्लीट किया है, तो उन सभी के ओरिजिनल सर्टिफिकेट के लिए CONVOCATION में वो अप्लाई कर पाएंगे। सो CONVOCATION का मतलब यही है कि CONVOCATION के दौरान आपको आपकी ओरिजिनल डिग्री सर्टिफिकेट आपको प्रोवाइड किए जाते हैं जिन सभी स्टूडेंट ने अपने कोर्स कंप्लीट कर लिए हैं। Then उसके बाद बताया गया है कि CONVOCATION या तो फिजिकल मोड से होगा या फिर वर्चुअल मोड से, डिपेंड करता है सिचुएशन के ऊपर। अगर कोविड की सिचुएशन कंट्री में बेटर हुई तो आपका CONVOCATION फिजिकल मोड से कंडक्ट किया जाएगा, अदरवाइज़ वर्चुअल मोड से कंडक्ट किया जाएगा। नीचे उन्होंने बताया है कि अगर फिजिकल मोड से CONVOCATION कंडक्ट किया जाता है तो स्टूडेंट को उनके सर्टिफिकेट कलेक्ट करने के लिए अपने रीजनल सेंटर जाना होगा, जो भी रीजनल सेंटर उन्होंने चूज़ किया हुआ है। और उसके बाद बताया गया है कि जो स्टूडेंट CONVOCATION अटेंड नहीं कर पाएंगे उन सभी को बाय पोस्ट उनकी ओरिजिनल सर्टिफिकेट्स या डिग्री प्रोवाइड कराई जाएगी। साथ ही साथ एक इंस्ट्रक्शन काफ़ी इंपॉर्टेंट उन स्टूडेंट के लिए है जिनके कौन जिनके रीजनल सेंटर उनके नियर बाय नहीं है, तो उनको यह भी बताया गया है कि आप जो भी रीजनल सेंटर जो आपके नियर बाय हो वहाँ जाकर भी अपनी डिग्री या अपने सर्टिफिकेट को कलेक्ट कर पाएंगे। एंड इन केस अगर CONVOCATION वर्चुअल मोड से कंडक्ट होता है तो उस कंडीशन में आपकी डिग्री, सर्टिफिकेट, डिप्लोमा आपको बाय पोस्ट इग्नू सेंड करेगा आपके दिए गए एड्रेस पर, जो एड्रेस आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। सो, उसके बाद इंपॉर्टेंट चीज़ इन्होंने बताई है कि आपको अप्लाई करते समय जो फीस देनी है वो फीस यहाँ पर मेंशन की गई है। आप फीस ऑनलाइन मोड के थ्रू पे करेंगे। जो स्टूडेंट PhD, MPhil, master degree, bachelor degree पीजी डिप्लोमा डिप्लोमा प्रोग्राम के लिए अप्लाई करेंगे उनको छः सौ रुपये फ़ीस देनी होगी और जो student PG certificate certificate program के लिए अप्लाई करेंगे उनको दो सौ रुपये फ़ीस देनी होगी। फ़ीस आप किसी भी मोड से पे कर सकते हैं, डेबिट कार्ड, मास्टर कार्ड या नेट बैंकिंग के थ्रू। इन केस अगर आपको CONVOCATION से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है या आपका या आपकी कोई क्वेरी है तो आप नीचे दिए गए इस नंबर पर या फिर इस ईमेल आईडी पर कॉन्टैक्ट इग्नू से कर सकते हैं, जहां पर आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर दी जाएगी। सो फॉर्म को फिल करने के लिए आपको यहाँ पर नीचे डिक्लेरेशन बॉक्स दिखाई दे रहा होगा, इस बॉक्स पर राइट टिक करना है, then I agreed and proceed पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अपना एनरोलमेंट नंबर डालना होगा, जो एनरोलमेंट नंबर आपके आईडी कार्ड में मेंशन है। उसके बाद आपको यहाँ पर पासवर्ड डालना होगा, जो आपने एडमिशन के टाइम पर पासवर्ड चूज़ किया था। देन उसके बाद नीचे दिया गया सिक्योरिटी कोड आपको इस बॉक्स में फिल करना होगा। देन आप लॉगिन करके अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। जिन स्टूडेंट को अपना पासवर्ड वगैरह याद नहीं है वो यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन स्टूडेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके दोबारा से लॉगिन करके अपनी डिटेल चेक कर सकते हैं और यहाँ पर लॉगिन करके अपने फॉर्म को फिल कर सकते हैं। सो अगर आप भी एलिजिबल हैं CONVOCATION के लिए देन आप अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म इसके ओपन है। सो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी और उन सभी के स्टूडेंट के लिए भी हेल्पफुल रहेगी जो CONVOCATION में अप्लाई करना चाहते हैं। देन मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Till then take care and good bye.